रिगार्डिंग बहुत सारी क्वेरीज आ रही हैं कि iPhone 10 2024 में या फिर लास्ट 2023 में किस प्राइस पॉइंट पर बाय करना चाहिए। सो बेसिकली गाइस iPhone 10 एक अपने आप में बहुत बढ़िया डील थी, लेकिन इस टाइम मैं बिना टाइम वेस्ट किए कंक्लूजन की बातें करूंगा, मतलब क्लियर क्लियर बातें करूंगा, कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहने वाली इस वीडियो में। दोस्तों अगर आप iPhone 10 को बाय करने की सोच रहे हैं, किसी भी सेकंड हैंड iPhone परचेज करने की सोच रहे हैं, तो इस फ़ोन को बाय करो या ना करो इस वीडियो में जान लोगे आप। सो लास्ट तक देखना, ये वीडियो आपकी फुल प्रॉब्लम सॉल्व कर देगी कि किस बजट में किस बंदे को कौन सा फ़ोन बाय करना चाहिए। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस फ़ोन की प्राइसिंग की बात करूं तो मार्केट वैल्यू अभी इस फ़ोन की है पंद्रह हज़ार। अगर आप किसी लोकल शॉप से बाय करने जाओगे पंद्रह से अठारह हज़ार में अभी भी आपको ये फ़ोन देखने को मिलेगा, क्योंकि ये फ़ोन की वैल्यू अभी इतनी कम नहीं हुई, लेकिन ये फ़ोन अब चलाने योग्य इतना नहीं रहा। इसके तीन सबसे बड़े रीजंस बताऊंगा। सो, सबसे पहले दोस्तों आप देख सकते हो फ़ोन काफ़ी शानदार, काफ़ी यूनिक लुकिंग है और काफ़ी बढ़िया है। फुल व्यू डिस्प्ले है, फेस आईडी देखने को मिलती है, बढ़िया स्पीकर्स, बढ़िया डिस्प्ले, बढ़िया sound quality, everything is perfect. लेकिन कुछ चीज़ें अंदर हिडन हैं, वो बढ़िया नहीं हैं। सो स्टार्ट करते हैं। अगर दोस्तों आप पंद्रह हज़ार किसी iPhone के ऊपर लगा रहे हो तो वो थोड़ा चले चलना भी चाहिए, लेकिन यही प्रॉब्लम इस iPhone के साथ है कि ये फ़ोन इतना ज़्यादा चलेगा ही नहीं। क्यों? इसकी बैटरी प्रॉब्लम है। अगर आप इसकी बैटरी, अब आप बोलोगे बैटरी फ़ोन में ले लेता हूँ, बैटरी चेंज करवा लूँगा, दोस्तों फिर भी इसकी बैटरी प्रॉब्लम रहने वाली है, क्योंकि डुप्लीकेट बैटरी हमेशा कभी भी इतनी ज़्यादा टाइम नहीं चलने वाली। तीन महीने के बाद में वो फिर ख़राब होगी, ये मेरी गारंटी है। बैटरी हेल्थ आप देख सकते हो सर्विस पर है मेरे iPhone की और लिटरली बहुत जल्दी ड्रॉप कर रही है। क्यों? क्योंकि इसके सॉफ्टवेयर अपडेट्स या इसकी ऐसी लाइफ हो गई है, क्योंकि पाँच साल पुरानी बैटरी है, वो अपनी लाइफ दिखाएगी, अपनी एजिंग उसकी होगी ही होगी, हर बैटरी की एज होती है। सो बेसिकली यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हो iPhone 11 एक बढ़िया डील रहेगी इसके ऊपर। लेकिन सबसे पहले इसकी प्राइसिंग की बात करता हूँ। जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि iPhone 10 जो है वो पंद्रह से अठारह हज़ार के बीच में देखने को मिलेगा, अगर आपको इसके साथ बॉक्स, चार्जर, एवरीथिंग साथ में देखने को मिल रहा है। यह है इसका सेल्फी कैमरा जो मेरे को बिल्कुल भी ज़्यादा पसंद नहीं है। iPhone 10 का सेल्फी कैमरा इतना ज़्यादा बेहतर नहीं है। iPhone 10 के प्राइमरी कैमरास भी इंडोर कंडीशंस में इतने ज़्यादा बेहतर नहीं हैं। अगर दोस्तों मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि इसी प्राइस पॉइंट पर आपको बढ़िया फ़ोन्स देखने को मिलेंगे, वो मैं आपको बताऊंगा कि कौन से फ़ोन हैं इसी प्राइस पॉइंट पर पर। सो iPhone 10 सबसे पहली चीज़, पहले नंबर पर एक फाइव जी फ़ोन नहीं है। जियो भी और एयरटेल भी फाइव जी लॉन्च कर चुका है और फ्री में ही प्रोवाइड कर रहा है, ऑलमोस्ट थोड़े से पैसों में ही फाइव जी मिल रहा है। ये फ़ोन अगर आप बाय करते हो तो फाइव जी से तो पीछे हो जाओगे। सेकेंडली बड़ी प्रॉब्लम जो मेरे को लगती है, ये एक सिंगल सिम वाला फ़ोन है। अब आप बोलोगे iPhone सारे सिंगल सिम होते हैं, नहीं, iPhone में ई सिम की टेक्नोलॉजी होती है। हम ई सिम डालकर अपने फ़ोन में डुअल सिम यूज़ कर सकते हैं, जैसे मैं भी यूज़ करता हूँ अपने दूसरे फ़ोन्स में।
और iPhone सिंगल सिम कार्ड वाला फ़ोन है iPhone 10, और इसमें आप सिंगल सिम कार्ड ही यूज़ कर पाओगे, लेकिन वो भी काफ़ी कम हद तक, क्योंकि iPhone 10 में इतने बेहतर नेटवर्क्स नहीं आते हैं। iPhone 10 को एक नेटवर्क की एक बड़ी प्रॉब्लम है, ये मेरे मैंने दो साल ये प्रॉब्लम झेली है। वो कैसे? Let assume आप अंदर बैठे हो और आपको दिख रहा है कि मेरे यहाँ तीन बार्स आ रहे हैं, ठीक है, मैं फ़ोन अपने पॉकेट में रख रहा हूँ बड़े आराम से बेफिक्र होके कि हाँ मेरे नेटवर्क्स मेरे को मिल रहे हैं, गुड जॉब, बढ़िया फ़ोन है। लेकिन जब मैं आउटडोर कंडीशन में जाता हूँ मेरे को मैसेज आता है कि भाई इस इस बंदे का तेरे को फ़ोन आया है और बैक कॉल कर ले। जियो की तरफ से जो मैसेज आता होता है ना वही मैसेज आता है बार बार। इसका मतलब यह है कि जब मैं इंडोर कंडीशंस में होता हूँ फ़ोन शो करता है फुल नेटवर्क, लेकिन कॉल मेरे तक पहुँचती नहीं है। बाद में जब मैं नेटवर्क्स बढ़िया नेटवर्क वाले जोन में जाता हूँ तो मेरे को मैसेज आता है कि इस इस बंदे की कॉल आई थी। ये प्रॉब्लम iPhone 10 में एक बहुत बड़ी समस्या है। सो, आपको ये चीज़ें ज़रूर नोट करनी है ये फ़ोन बाय करते वक्त, ठीक है। सो, इसी के साथ साथ और दिक्कत बताऊं तो iPhone 10 अब ज़्यादा बैटरी बैकअप नहीं देगा आपको। iPhone 10 क्रैश करेगा, iPhone 10 हैंग करेगा, iPhone 10 लैग करेगा बहुत ज़्यादा। So it just depends upon you, ये आपकी चॉइस है कि अब आपको ये फ़ोन बाय करना है या नहीं करना है। तीन बड़ी प्रॉब्लम्स मैंने बता दी हैं। ये फ़ोन की बैटरी कमज़ोर है, ये फ़ोन आपको 5G फ़ोन नहीं है, ये ये फ़ोन के सेल्फी कैमरास और दूसरे कैमरास इंडोर कंडीशन में इतने बढ़िया नहीं हैं, ये फ़ोन आपको कम नेटवर्क्स प्रोवाइड करेगा, बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और बाय the way ये फ़ोन बाय ना करके आप iPhone XR जो कि पंद्रह हज़ार के नीचे ही देखने को मिलेगा वो बाय कर सकते हो। उसका फ़ायदा क्या है, सबसे पहले तो उसमें iOS 17 update भी आया है, वो फ़ोन डुअल सिम वाला फ़ोन है और उसकी बैटरी बैकअप भी ज़्यादा है as compare to iPhone 10। So वो डील आपको ज़्यादा बेहतर रहेगी बाय करने के लिए instead of buying iPhone 10। So दोस्तों ये बड़े रीजंस हैं कि iPhone 10 बाय ना करना। प्राइसिंग मैंने आपको बता दी है, अगर आपको ये मिल रहा है ना पाँच से सात से आठ हज़ार में तो बाय कर देना, फिर डील सही है, लेकिन पंद्रह हज़ार में तो कहीं भी, भी ये वर्थ डील नहीं है। सो आई होप मैंने आपकी ऑलमोस्ट सारी कन्फ्यूजन दूर कर दी है। आपका iPhone अगर आप बाय करने की सोचो तो कौन सा iPhone बाय करोगे, किस कलर में बाय करोगे, या आपके पास ऑलरेडी कोई iPhone है तो कौन से कलर का है, कौन सा फ़ोन है, कमेंट सेक्शन में बताओ। मिलते हैं गाइज नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, thank you so much.